Hello everyone, this is UTKARSH Shukla from UTKARSH EDUCATION. Bal Vikas for all lectures exam series, जिसके जरिए किसी भी एग्जाम में बाल विकास का जो सेक्शन है उसमें आपके नंबर अच्छे आ सकें, उसके लिए ये सीरीज चल रही है। अगर आपको इसकी पी डी एफ्स, इसके नोट्स और मुझसे डिस्कशन करना है then please join the Telegram, उसका नाम भी UTKARSH EDUCATION ही है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। ठीक है, आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे प्रतिदर्श प्रतिचयन का सिद्धांत, Sample theory। ठीक है, आइए पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका दूसरा नाम संघ सत्तात्मक सिद्धांत। ठीक है, इसको देने वाला कौन? G F Thomson. G F Thomson. Thomson समूह सिद्धांत के स्टूडेंट थे जो आगे चल के अपना खुद का एक सिद्धांत प्रतिदर्श या प्रतिचयन का सिद्धांत देंगे। इन्होंने ये कहा कि मनुष्य में अनेक योग्यताएं होती हैं और वो योग्यताएं विभिन्न पैरामीटर्स जो होते हैं उनके हिसाब से बटी होती हैं। जैसे शारीरिक योग्यताओं के अंतर्गत कुछ योग्यताएं आएंगी, मानसिक योग्यताओं के अंतर्गत कुछ योग्यताएं आएंगी, सामाजिक योग्यताओं के अंतर्गत कुछ योग्यताएं आएंगी। समूह सिद्धांत भी यही बेसिकली कह रहा था। अब वो वहाँ से एक कदम आगे बढ़ गए कि जब उसे कोई काम करना होता है तो वो किसी एक ही योग्यता का प्रयोग करके सारे काम करने का प्रयास नहीं करता। जो समूह सिद्धांत बोलता है वह ज़रूरत के हिसाब से विभिन्न योग्यताओं को उठाता है, विभिन्न समूहों से उसका एक सैंपल बनाता है, उनका यूज करके काम करता है और वो काम करने के बाद उस सैंपल को ख़त्म हो जाता है। वो सैंपल उसके बाद उसकी हैबिट नहीं बन जाता है, आदत नहीं बनता है वो सैंपल। जैसे कि मुझे साइकिल चलानी है तो साइकिल चलाने के लिए मुझे अपनी आँखों को खुला रखना है, अपने पैरों को सही से चलाना है। ये मान लो कि दो शारीरिक योग्यताएं, पैनी नज़र और मजबूत पैर, दो योग्यताएं चाहिए। लेकिन जैसे ही साइकिल चलाना बंद करूंगा, मैं खड़ा हो जाऊंगा, तो अब मुझे वो योग्यताओं की कोई आवश्यकता नहीं है। अब मैं अगर नॉर्मल चल रहा हूँ या किसी से बात कर रहा हूँ तो साइकिल चलाने की प्रक्रिया का पालन मैं नहीं करने वाला। ऐसा थॉमसन ने बोला है अपने सैंपल सिद्धांत के अंतर्गत। ओके, छोटा सा सिद्धांत था, दो मिनट में आपको समझा दिया। इसी तरह से आगे लेक्चर आते रहेंगे। Please join my Telegram channel and please subscribe my YouTube channel. Thank you very much. जय हिंद।